हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। जैसा कि आपको पता है कि अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है, जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। अगर जिन्हें कुछ नहीं भी आता होगा वो अभी बड़ी ही आसानी से vocab सीख सकते हैं। हम इसमें नया क्या करते हैं, हम इसमें नया करते हैं Mnemonics टेक्निक का यूज करते हैं, साथ ही साथ पिक्चर टेक्निक भी यूज करते हैं और बहुत सारे ओ डब्ल्यू एस या ईडियम एंड फ्रेज होते हैं जिनको मैं किसी इंसिडेंट या स्टोरी के फॉर्म में आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, ताकि आपको चीज़ें लंबे समय तक याद रहे। जब आप exam देने जाओ, जब आपको क्वेश्चन दिखे तो आपको अचानक से स्ट्राइक कर जाना चाहिए कि इसके ये Synonyms होने चाहिए, इसके ये Antonyms होने चाहिए, इस ओ डब्ल्यू एस का मतलब क्या होगा, ईडियम का मतलब क्या होगा, क्योंकि आपको तुरंत रियलाइज हो जाएगा कि सर ने इस Mnemonics से हम मुझे ये चीज़ याद करवाया था, इस पिक्चर टेक्निक से मुझे ये चीज़ बताया था, इस इंसिडेंट से बताया था। ठीक है, तो हमारी ये क्लास डेली फाइव पी एम पे होती है, मंडे टू फ्राइडे, और सैटरडे स्पेशल क्लास लाता हूँ जो आप डिमांड करते हो। ठीक है, तो हम vocab तो पढ़ लिए, अब इसकी प्रैक्टिस भी जरूरी है। तो प्रैक्टिस कहाँ से करते हैं, तो हम इसमें इंक्लूड करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी। ठीक है, आपके प्रैक्टिस के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन इंक्लूड करता हूँ जो कि बहुत ही बेनिफिशियल है। आपको पता है कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है किसी भी exam में। ठीक है, और english grammar भी आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो मैं english grammar के इंपॉर्टेंट रोल भी डिस्कस करता हूँ क्लास के बीच में, एक स्पेशल सेशन होता है। ठीक है, तो आप हमारे क्लास के साथ जुड़े होंगे तो आपको पता होगा ये चीज़ें। अगर आप नए हैं तो हमारे क्लास को शुरू से अंत तक देखें तो आपको चीज़ें क्लियर होती चली जाएगी। ठीक है, तो अभी तक हमारी 33 एपिसोड हो चुकी है। आप यूँ कह सकते हो कि हमारी 33 क्लास सक्सेसफुली कंडक्ट हो चुकी है। आज हमारा क्लास थर्टी फोर्थ है और एपिसोड 34 है। ठीक है, तो बिना देरी के शुरू करते हैं अपना क्लास। जैसा कि आपको पता है, अगर आप जुड़े होंगे हमारे क्लास पे तो मैं लास्ट में एक होमवर्क देता हूँ जिसको आपको आंसर करने पड़ते हैं। ठीक है, तो आप देख पा रहे होंगे कि आज मैंने कमेंट इंक्लूड किया कोमल यादव का, इन्होंने सही से आंसर किया। तो एक लिमिटेड टाइम फ्रेम मैं देता हूँ, ठीक है, उस लिमिटेड टाइम फ्रेम के अंदर ही आपको आंसर करने पड़ते हैं, तो अगले दिन मैं आपके कमेंट इंक्लूड करता हूँ। ठीक है, वरना मैं कमेंट सबके पढ़ता हूँ। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं आज के क्लास और जानते हैं आज का पहला वर्ड। तो आज का जो पहला वर्ड है वो है कोर्स। कोर्स, ठीक है, कोर्स मतलब क्या है, मजबूर करना। ठीक है, आप ऐसे पढ़ पा रहे हो कोर्स फोर्स, आपको होमोफोन्स लग रहे होंगे कोर्स फोर्स, तो दोनों का मतलब सेम है। ठीक है, कोर्स फोर्स याद रखना, फोर्स मतलब क्या होता है, किसी को मजबूर करना, दबाव डालना। ठीक है, तो कोर्स का ही सिनोनिम्स है फोर्स, कंपेल, प्रेशराइज, क्या ये सब क्या है, इसके Synonyms है। देख पा रहे होंगे इस बंदे के सर पे इसने गन तान दी है, तो क्या कर दिया, इसे मजबूर कर दिया साइन करने पे पेपर पे। ठीक है, तो इसके Antonyms की बात कर ले तो वो हो जाएगा अलाउ, अलाउ करना, हेल्प, परसुएड, मतलब क्या होता है, मनाना। ठीक है, आप किसी को अलाउ कर दो, किसी की मदद कर दो, उसे मना लो, तो ये सब क्या है, इसके Antonyms है किसके, कोर्स के। कोर्स मतलब क्या है, मजबूर करना, प्रेशराइज, फोर्स, कंपेल, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होंगी। अब पिक्चर ध्यान में रखना, आपको चीजें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कोजेंट। कोजेंट मतलब होता है प्रभावशाली, ठीक है, निश्चयात्मक, ठीक है, इफेक्टिव, कन्विंसिंग, परसुएसिव, ठीक है, कोजेंट, ठीक है। आप ऐसे ही याद रखना, कौन, वो जेंटलमैन। तो जेंटलमैन का क्या होता है, एक प्रभाव पड़ता है लोगों पे, ठीक है, अच्छा प्रभाव भी पड़ता है, ठीक है, तो प्रभावशाली होते हैं जेंटलमैन जो होते हैं, प्रभावशाली होते हैं। तो अब क्या कर रहे हो कि कौन, वो जेंटलमैन, वो बहुत ही प्रभावशाली है, ठीक है। तो कोजेंट मतलब क्या होता है, प्रभावशाली, ठीक है। इसके एंटोनिम्स की बात कर ले तो वो हो जाएगा इनइफेक्टिव, मतलब क्या है, बेअसर, जिसका आप पे कोई प्रभाव ना पड़े, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं और नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। तो नेक्स्ट वर्ड है कॉलेट। कॉलेट, कलेक्ट, आपको ऐसा सेम लग रहा होगा, ठीक है, तो सेम मतलब भी होता है। कॉलेट, कलेक्ट मतलब क्या होता है, एकत्र करना है, ठीक है। असेंबल, ऑर्गेनाइज, गैदर, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है कॉलेट का, ठीक है। देख पा रहे होंगे आप फिगर से कि कैसे ये सारी चीजों को एक साथ क्या कर रहा है, कलेक्ट कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे ये बंदा भी कलेक्ट कर रहा है चीजों को, तो कॉलेट करना मतलब एकत्र करना, ठीक है। एंटोनिम्स इसके क्या हो जाएंगे, स्प्रेड, डिस्पर्स मतलब क्या है, फैलाना, ठीक है, तितर बितर करना या फैलाना, ठीक है। कॉलेट मतलब एकत्र करना और इसके एंटोनिम्स हो जाएंगे स्प्रेड, डिस्पर्स, ठीक है। चलिए आपको क्लियर हो गई कोई चीजें, तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कॉलोकियल। कॉलोकियल मतलब क्या होता है, बोलचाल का, ठीक है, फैमिलियर, इनफॉर्मल, एवरीडे, ठीक है। जो बोलचाल में हम यूज करते हैं तो वो वर्ड हम क्या करते हैं, प्रतिदिन यूज करते हैं, आप उससे बहुत ही फैमिलियर होते हैं, ठीक है। जैसे कि आप स्कूल में पढ़े होगे या कॉलेज में पढ़े होगे तो आप फॉर्मल इनफॉर्मल ड्रेस पढ़े होगे, ठीक है। तो फॉर्मल जो ड्रेस होता है, ठीक है, उसको बोलते हैं औपचारिक। फॉर्मल आप बोलते हैं, आपका फॉर्मल ड्रेसिंग होता है, ठीक है। और तो फॉर्मल क्या होता है, औपचारिक, जिसको आप स्टैंडर्ड बोल सकते हो, ठीक है। तो ये सब क्या हो जाएंगे, फॉर्मल, स्टैंडर्ड, कॉलोक्वियल के क्या हो जाएंगे, एंटोनिम्स हो जाएंगे। और इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, इनफॉर्मल, एवरीडे, मतलब जो डे टू डे लाइफ में यूज करते हो उसे ही बोलते हैं कॉलोक्वियल, ठीक है। जो डेली बोलचाल में आप यूज करते हैं, आप उससे क्या होंगे, फैमिलियर होंगे। आप इस मीम को देख सकते हो, आप इस मीम को देखोगे तो आपको चीजें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। vocab लर्निंग बेटा तुमसे ना हो पाएगा, ठीक है, इसके पिताजी कह रहे हैं। तो बेटा क्या कह रहा है कि पापा please don't use colloquial language, मतलब क्या है कि मैं ये चीज बार बार सुन चुका हूँ, ठीक है, तो इनफॉर्मल वर्ड ये आप यूज मत कीजिए बोलचाल वाली, ठीक है, अच्छा नहीं लगता। मान लीजिए ये रिश्तेदार के यहाँ गया होगा और इसको ऐसे बोल रहे हैं कि बेटा तुमसे ना हो पाएगा, ठीक है। तो ये क्या है, बोलचाल की लैंग्वेज। वहां पे वो क्या चाहता है कि फॉर्मल वे में मुझे रिएक्ट करे लोग, फॉर्मल वे में बोले, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है कंबस्टिबल। कंबस्टिबल मतलब क्या होता है, ज्वलनशील, ठीक है, इसको बोलते हैं इनफ्लेमेबल, ठीक है, इग्निटेबल, ठीक है, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है। तो कंबस्टिबल क्या क्या होता है, आपने देखा होगा आपके घर पे जो गैस होती है, ऑयल्स होती है, पेपर होती है, वो सब क्या होता है, कंबस्टिबल होती है, ज्वलनशील होता है, ठीक है।
इसके Antonyms की बात कर ले तो हो जाएगा फायर रेसिस्टेंट, मतलब आग प्रतिरोधी, जिसमें आग न पकड़े आसानी से, ठीक है। कंबस्टिबल वो मटेरियल होता है जिसमें आसानी से आग पकड़ लेता है, ठीक है। चलिए आपको चीजें क्लियर हो गई हो तो आगे बढ़ते हैं। जैसा कि आपको पता है कि हमारा ओ डब्ल्यू एस का सेशन आता है नेक्स्ट, ठीक है। तो यही मैंने कल आपको होमवर्क दिया था, a broad road border with tree, ऐसा रोड जिसके बॉर्डर पे क्या लगे हो, ट्रीज लगे हो, पेड़ पौधे लगे हो, उसे क्या बोलते हैं, तो वोलवार्ड, ठीक है, वोलवार्ड, इसको क्या बोलते हैं, वोलवार्ड। और यही सही आंसर था, ठीक है, कल के क्वेश्चन का। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई फिगर से। तो नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बुकेट। बुकेट क्या होता है, गुलदस्ता, ठीक है। आप सभी लोगों ने बुकेट दिया होगा अपने टीचर्स को या फिर आपके लिए जो प्रिय हैं, ठीक है। वैलेंटाइंस डे पे काफी बिक जाते हैं बुकेट, ठीक है। तो आपको पता होगा बुकेट क्या होता है। तो an arrangement of flowers that is usually given as a present. क्या होता है, फ्लावर का एक अरेंजमेंट होता है, बहुत सारे फ्लावर को अरेंज करते हैं ऐसे वे में कि ये एक बुकेट बन जाता है, गुलदस्ता बन जाता है, जिसको हम किसी को उपहार के रूप में देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है बॉर्जियस। बॉर्जियस मतलब क्या होता है, मध्य वर्ग, ठीक है। अगर आप बोर हो रहे हो, ठीक है, क्यों बोर हो रहे हो, बार बार एक ही चीज कर करके अगर बोर हो रहे हो तो क्या हो, आप मध्य वर्ग में हो, ठीक है। तो ऐसे आप याद रखना बॉर्जियस को कि बोर हो रहे थे एक एक काम करके, ठीक है, एक ही काम करके, तो बिलोंगिंग टू मिडिल क्लास होता है। बॉर्जियस मतलब बिलोंगिंग टू मिडिल क्लास, मध्य वर्ग, बोर हो जाते हैं, ठीक है। बॉर्जियस से याद रखना बोर होना। तो बोर कब होते हैं, जब हम मिडिल क्लास में होते हैं एक ही काम कर करके, ठीक है। हमारे पास इतने पैसे नहीं होते कि हम हर मंथ कहीं कहीं जाके घूम पाए, ठीक है, तो बोर हो जाते हैं अपने घर में पड़े पड़े। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है बुटीक। बुटीक लड़कियों को बहुत ही अच्छे से पता होगा। तो बुटीक क्या होता है, महिलाओं का वस्त्रालय, ठीक है। A shop that sells women's cloth and jewellery, ठीक है। ऐसा दुकान जहाँ पे महिलाओं के कपड़े मिलते हो या उनके आभूषण मिलते हो, उन्हें ही बोलते हैं बुटीक, ठीक है। आप देख पा रहे होंगे इसी में से लड़कियों को ये चीज पता होगी, ठीक है। तो बुटीक मतलब क्या होता है, महिलाओं का वस्त्रालय, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट है वो वाइन। क्या है, वो वाइन। वो वाइन मतलब क्या होता है, गो जातीय, ठीक है, गाय से जो रिलेटेड होगा, रिलेटिंग टू काउज, इसी को बोलते हैं वो वाइन। वो वाइन क्या होता है, अफेक्टिंग और relating to cows, pertaining to cattle, ठीक है। तो बोवाइन मतलब गोजातीय होता है। आप देख पा रहे होंगे गाय की पिक्चर, ठीक है। तो बोवाइन जहां भी आपको वर्ड दिखे तो आप समझ लेना रिलेटिंग टू काउ है, ठीक है।
काउ बोलता है ना मो, ठीक है, तो उसी से याद रखना वो, ठीक है, मो वो, ऐसे आप रिलेट करके रखना तो आपको याद हो जाएगी कि चीज किससे रिलेटेड है। बोवाइन मतलब गाय से रिलेटेड है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। तो जैसा कि आपको पता है कि हमारा ईडियम एंड फ्रेजेस के सेशन आते हैं, ठीक है। तो आज का पहला ईडियम है एट स्नेल स्पेस, मतलब क्या है, घोंघे की स्पीड से, ठीक है, घोंघे की चाल से, ठीक है। आपने घोंघे को देखा होगा कि कितना स्पीड में चलता है, अगर इसको यहाँ से यहाँ तक इतनी दूरी तय करनी हो तो काफी समय लग जाता है, मतलब क्या है कि बहुत ही धीरे धीरे चलता है, ठीक है। तो डू समथिंग वेरी स्लोली, अगर आप कोई भी काम बहुत स्लो स्लो कर रहे हैं तो क्या कहता है कि you are doing work at snail's pace, ठीक है। आपको जिस वर्क में रुचि ना हो तो आप उसको क्या करते हैं, बहुत ही धीरे धीरे करते हैं। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एट समबडीज एक्सपेंसेस, ठीक है, किसी और के लिए भुगतान करना, ठीक है, या किसी और के खर्च पे, ठीक है, पेड फॉर बाय समवन, ठीक है, आपका खर्च कोई और उठा ले तो आपके लिए इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। तो वही होता है एट समबडीज एक्सपेंस, किसी और के खर्चे पे जब आप कहीं जाते हो तो उसी को बोलते हैं एट समबडीज एक्सपेंस, किसी और के लिए भुगतान करना, ठीक है। तो आपको ट्रेवल करने में भी मजा आता है कि अगर कोई आपके लिए आपका दोस्त क्या कर दे, एक्सपेंसेस आपका उठा ले, ठीक है। तो आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है एट स्टेक, मतलब क्या है, दाव पे लगना कोई भी चीज। तो दाव पे कब लगाते हो, जब वो क्या चीज हो, खतरे में हो, ठीक है, तो इन डेंजर, एट स्टेक मतलब इन डेंजर, ठीक है। अगर आप खतरे में होते हो तो क्या करते हो, किसी भी चीज को दाव पे लगा देते हो, ठीक है। तो एट स्टेक मतलब होता है इन डेंजर, ठीक है, खतरे में, दाव पर। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है at the drop of hat, मतलब क्या है, तुरंत। अगर हैट के गिरने पे ही आप कोई भी काम कर रहे हो, मतलब क्या कर रहे हो, आप बहुत ही शीघ्र उस काम को कर रहे हो, ठीक है, विदाउट एनी हेजिटेशन, ठीक है, कोई भी हेजिटेशन नहीं है, आप बिना हेजिटेशन के काम कर रहे हो, मतलब क्या है, एट ड्रॉप ऑफ हैट। जैसे ही हैट ड्रॉप हुआ आप थोड़ा भी हिचकिचाए नहीं और काम करना शुरू कर दिया, ठीक है, instantly without having planned beforehand, ठीक है, बिना पहले कोई प्लानिंग के, जैसे ही हैट गिरा और आप स्टार्ट हो जाते हो काम करना, तो आपने पहले से कोई प्रिपेयर नहीं किया, आपने इंस्टेंटली वो चीज की है, ठीक है, और बिना हेजिटेशन के, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, आप इस पिक्चर से देख पा रहे होगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट है एट इलेवेंथ आवर, ठीक है, मतलब है आखिरी मौके पर। तो इलेवेंथ आवर क्या होता है, उसके बाद क्या हो जाता है, ट्वेल्थ आवर होता है, तो दिन क्या हो जाता है, चेंज हो जाता है, मतलब क्या होता है, वो आखिरी मौका होता है, ठीक है। तो at the very last moment, ठीक है, एट इलेवेंथ आवर मतलब क्या होता है, आखिरी मौके पर, at the very last moment, ठीक है। आप घड़ी से देख पा रहे होंगे इलेवेंथ आवर क्या हो रहा है, ठीक है। अगर जैसे ही ट्वेल्थ होगा तो डे चेंज हो जाता है, मतलब वो आखिरी मौका था आपके लिए, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट हमारा है पेंडोराज बॉक्स, ठीक है। जैसा कि आपको पता है भानुमति का पिटारा है, इसमें क्या निकलता है जब हम इसको ओपन करते हैं तो पेंडोरा बॉक्स में से क्या निकलता है। अगर आप रेगुलर होंगे हमारे क्लास के साथ तो आपको पता होगा चीज़ें, अगर आप नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि जब ओपन करते हैं तो इसमें से क्या निकलता है। तो बॉक्स ओपन करने पे निकलता है हंड्रेड गोल्डन रूल, किस चीज़ के, तो english grammar के। तो इस रूल का यूज कहाँ पे आता है, तो इस रूल का यूज आता है एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सही करने में, ठीक है। और एरर detection और सेंटेंस इंप्रूवमेंट वाले क्वेश्चन ही ग्रामर सेक्शन में बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। और उसके बाद क्या पूछे जाते हैं, vocab, सबसे ज्यादा vocab, फिर error detection and sentence improvement, फिर आपको क्लोज टेस्ट होता है, ठीक है, और क्या होते हैं जंबल वर्ड होते हैं, ठीक है। तो ये सब आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए ये सब रूल्स, ठीक है। तो एक साथ हम सौ रूल डिस्कस नहीं कर सकते, अगर कर भी दिया तो क्लासेज लंबी हो जाएगी और आपको चीजें क्लियर नहीं होगी, ठीक है, आप उस पर प्रैक्टिस कम कर पाओगे, बहुत सारे रूल्स आप भूल जाओगे, ठीक है। इसलिए मैं क्या करता हूँ, डेली क्लास में एक एक रूल डिस्कस करता हूँ, ताकि आप उस रूल पे बेस्ड क्वेश्चन को प्रैक्टिस कर लो और उसे अपने माइंड में फिट कर लो, ताकि जब आप exam में जाओ तो आपकी चीजें गलती ना हो वहां पे, ठीक है। तो अभी तक हमने थर्टी थ्री क्लास की है तो थर्टी थ्री रूल्स भी डिस्कस कर लिए। आज हम थर्टी फोर्थ रूल्स डिस्कस करेंगे और अभी हम किसके रूल डिस्कस कर रहे हैं, तो वर्ब्स के, ठीक है। तो आज का रूल क्या कह रहा है जान लेते हैं। तो आज का रूल कह रहा है कि the present perfect tense is not use with the adverb of past time, ठीक है, like yesterdays in nineteen nineties E T C, here past indefinite tense is use, ठीक है। जहां भी एडवर्ब ऑफ पास्ट टाइम हो, ठीक है, जैसे कि यस्टरडे लगा हो या फिर कोई ईस्वी दे रखा हो उन्नीस सौ नब्बे या कोई भी जो पास्ट का टाइम दिखा रहा हो, ठीक है, एडवर्ब ऑफ पास्ट टाइम जहां पे भी हो तो हम वहां पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का यूज नहीं करते। वहां पे हम कौन सा टेंस का यूज करते हैं, तो पास्ट इंडिफिनिट टेंस का यूज करते हैं, ठीक है। आप इस चीज को याद रखना कि एडवर्ब ऑफ पास्ट टाइम हो तो वहां पे हम क्या करेंगे, पास्ट इंडिफिनिट टेंस का यूज करेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन आप एग्जांपल से देख लेते हैं। I have bought a cycle yesterday, ठीक है। यस्टरडे क्या है, एडवर्ब ऑफ पास्ट टाइम है। अभी बताया कि एडवर्ब ऑफ पास्ट टाइम हो या फिर कोई शताब्दी लिखा होता, नाइनटीन नाइनटी फाइव लिखा होता तो क्या होता, हमें पता है कि वो पास्ट की चीज है, तो हम क्या यहाँ पे प्रेजेंट परफेक्ट टेंस के जगह क्या यूज करते हैं, पास्ट इंडिफिनिट, ठीक है। तो करेक्ट क्या हो जाएगा, I bought a cycle yesterday, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या यूज कर दिया, पास्ट इंडिफिनिट। तो आप इस रूल को याद रखना, ठीक है, इस पे बेस्ट क्वेश्चन प्रैक्टिस कर लेना ताकि आपको चीजें और भी क्लियर हो जाए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट जैसा कि आपको पता है क्वेश्चन आंसर का सेशन होता है, आपको दस सेकेंड मिलते हैं, ठीक है, क्वेश्चन के आंसर करने पड़ते हैं, ठीक है। तो ट्वेल्थ दिसंबर के शिफ्ट वन की बात हम लोगों ने कल की क्लास में कर ली थी, आज हम बात करेंगे शिफ्ट टू की, ठीक है। आपको Antonyms बताना है इनकरेज का, ठीक है। चार ऑप्शन है, इंस्पायर, बूस्ट, इनर्जाइज, डिसहार्टन, ठीक है।
आई होप आप सभी लोग आंसर कर पा रहे होंगे और सही से आंसर कर लोगे, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही आंसर कर दिया होगा। तो इनकरेज का जो सही एंटोनिम्स है वो क्या है, डिसहार्टेन, ठीक है। इनकरेज मतलब क्या होता है, प्रोत्साहित करना, ठीक है, इंस्पायर करना, ठीक है, इंस्पायर कर रहे हो किसी को, बूस्ट कर रहे हो उसके एनर्जी को, ठीक है। तो क्या कर रहे हो आप, उसको प्रोत्साहित कर रहे हो, उसकी एनर्जी को बूस्ट कर रहे हो, इंस्पायर कर रहे हो, क्या कर रहे हो और क्या स्टिमुलेट कर रहे हो, उसे पुश कर रहे हो, ठीक है, नहीं तुम ये काम कर सकते हो, इनकरेज कर रहे हो, स्पर बोल सकते हैं आप, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है और ये भी इंस्पायर और बूस्ट इसके सिनोनिम्स ही है, ठीक है। इनर्जाइज मतलब क्या होता है, सक्रिय करना, किसी को एनर्जी दे दोगे तो क्या हो जाएगा, वो एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। तो एक्टिवेट बोल सकते हो, ठीक है, किसी चीज को एक्टिवेट कर देना, ठीक है, एक्टिवेट हो जाएगा। और क्या हो जाएगा, आप इसको बोल सकते हो एक्टिवेट और एक्टिवेट बोल सकते हो, ठीक है, क्या बोल सकते हो, एक्टिवेट, ये भी होता है इसके सिनोनिम, ठीक है। डिसहार्टेन मतलब क्या होता है, डिसहार्टेन मतलब होता है हतोत्साहित करना, ठीक है। वहां पे आप उसको प्रोत्साहित कर रहे थे और यहाँ पे क्या कर रहे हो, हतोत्साहित कर रहे हो, मतलब क्या है, डिजेक्ट। इसके सिनोनिम्स क्या हो जाएंगे, डिजेक्ट, डिजेक्ट हो जाएगा, डैम्प हो जाएगा, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे, ठीक है। ये सब मैं आपको बता चुका हूँ प्रीवियस क्लास में, ठीक है, और यहाँ पे भी डिस्कस कर रहा हूँ, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको बताना है एंटोनिम्स, ठीक है, स्ट्रेंज का। चार ऑप्शन है, इंट्रीग्यूइंग, प्लेस, इवेंट्स, मुंडेन। चलिए फटाफट आंसर कीजिएगा, ठीक है। आई होप आप सभी लोग सही से आंसर कर पा रहे होंगे। तो स्ट्रेंज मतलब होता है विचित्र, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो यूनिक, मार्वेलस, ठीक है, बिजार, मतलब स्ट्रेंज मतलब विचित्र होता है, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट एंटोनिम्स है, ठीक है, तो वो क्या हो जाएगा, मुंडेन। मुंडेन मतलब क्या होता है, संसारिक, जो एक जैसा दिखता हो, ठीक है, बोरिंग ना हो, ठीक है, स्ट्रेंज ना हो, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो सोशल, ठीक है, जो सामाजिक होगा वो अलग नहीं दिखेगा, विजय नहीं दिखेगा, अलग नहीं दिखेगा, स्ट्रेंज नहीं लगेगा, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो क्या, सल, ठीक है, सॉरी ये हो जाएगा, ठीक है, आप इसको बोल सकते हो सब लुनार, ठीक है, सब लुनार भी इसके क्या होते हैं, सिनोनिम्स होते हैं, ठीक है। इंट्रीग्यूइंग मतलब क्या होता है, इंट्रीग्यूइंग मतलब होता है दिलचस्प, ठीक है, इंट्रीग्यूइंग को आप बोल सकते हो दिलचस्प, इंटरटेनिंग, ठीक है, एब्जॉर्बिंग, ठीक है, एब्जॉर्बिंग, इंटरटेनिंग, ठीक है, ये सब क्या हो जाएंगे, इंगेजिंग, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो गए।
ठीक है, प्लेस मतलब क्या होता है? स्थान, जगह, स्पेस, स्पॉट, ठीक है। इवेंट मतलब होता है आयोजन, कोई भी चीज आप इवेंट रखते हो मतलब क्या करते हो, आयोजित करते हो, ठीक है। आई होप आपको चीज क्लियर हो गई। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको क्या बताना है, इस ईडियम का मतलब बताना है। क्या है ईडियम? टू एंड फ्रो, चार ऑप्शन है, ठीक है। Upward and downward, from west to east, forward and backward, from north to south, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर है वो क्या हो जाएगा, forward and backward. To and fro करना मतलब फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, ठीक है। क्या होता है, कंपन होता है, देखते हो कभी यहाँ आता है कभी आगे पीछे आगे पीछे करते रहता है, वही होता है फॉरवर्ड एंड बैकवर्ड, उसी को बोलते हैं टू एंड फ्रो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको सिनोनिम्स बताना है इररिवोकेबल का। चार ऑप्शन है, अनमेडिटेटेड, ठीक है, मेडिएटेड, कॉन्ग्रुएंट, इरिवर्सिबल, इररिस्पॉन्सिव, ठीक है। चलिए इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इरिवोकेबल का जो सही सिनोनिम्स है वो क्या हो जाएगा, इरिवर्सिबल, ठीक है। इरिवोकेबल मतलब क्या होता है, जिसको अटल, ठीक है, जिसको आप क्या कर सकते हो, चेंज नहीं कर सकते हो, ठीक है। तो क्या हो सकता है, अनअल्टर्ड, स्टेबल हो सकता है, जो चीज स्टेबल होगा उसको आप क्या करोगे, चेंज नहीं कर पाओगे, स्थिर होगा, ठीक है। और या आप बोल सकते हो अनअल्टर्ड, अनअल्टर्ड, ठीक है। अनमेडिएटेड मतलब क्या होता है, ठीक है, अनमेडिएटेड मतलब होता है अविचल, ठीक है, अविचल, ठीक है, जो विचलित ना हो, ठीक है, अनमेडिएटेड जो कि विचलित ना हो, अविचल, ठीक है। कॉन्ग्रुएंट मतलब आपको पता ही है, आपने अगर मैथ्स पढ़ा होगा तो सर्वांग समता होता है, क्या होता है, सर्वांग समता, ठीक है। इरिवर्सिबल अभी बताया, अटल, स्टेबल, अनअल्टर, ठीक है। इररिस्पॉन्सिव मतलब क्या होगा, क्या होगा आपको बता रखा है मैंने, लापरवाह, केयर फ्री, केयरलेस, रेकलेस, ठीक है, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है, मैंने प्रीवियस क्लास में ही आपको ये करवाई ये चीजें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं। नेक्स्ट आपको अंडरलाइन ईडियम का मतलब बताना है, take with grain of salt, ठीक है, मतलब क्या है, ग्रेन ऑफ साल्ट, ठीक है। चार option, great patriotism, not take too seriously, be afraid to refrain from great admiration, ठीक है। फटाफट आंसर करिएगा, ठीक है। आप क्या ले रहे हो, ग्रेन ऑफ साल्ट, ठीक है। अगर साल्ट का ग्रेन देखोगे तो क्या होता है, बहुत ही कम होता है, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा not take too seriously. I hope आप सभी लोगों ने सही से आंसर इसको कर दिया होगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट आपको वन वर्ड बताना है इसके लिए, ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए, the scientific study of plant and their structure, ठीक है। कल ही पढ़ाया था आपको मैंने, ये कल ही ओ डब्ल्यू एस में बताया था, ठीक है। चार ऑप्शन है, प्लांटेशन, इन्वायरमेंट, बायोलॉजी, बॉटनी।
आई होप आप सभी लोग सही से आंसर करेंगे, किसी का भी आंसर गलत नहीं होना चाहिए। तो कल ही बताया था क्या होगा, बॉटनी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको वन वर्ड ही बताना है, something that is capable of being accomplished, ठीक है। चार ऑप्शन है, अनटेनेबल, इरिवोकेबल, इलिजिबल, फीजिबल, ठीक है। इरिवोकेबल तो अभी बता दिया, तो इसको आप कट आउट कर लो, ठीक है। तो आपके पास तीन ऑप्शन है, फटाफट करिएगा, ठीक है। आई होप आप सभी लोगों ने सही सही कर दिया होगा। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है, फीजिबल, ठीक है। Something that is capable of being accomplished, उसको क्या बोलते हैं, फीजिबल, ठीक है। बाकी ये सब मैं आगे करवाऊंगा तो आप परेशान नहीं होना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको एंटोनिम्स बताना है, किसका, अप्रोप्रिएट का। बहुत ही इजी है, चार ऑप्शन है, ट्रांसपेरेंट, इम्प्रॉपर, डिस्टर्बिंग, सैलिएंट, ठीक है। चलिए इसके साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो सही एंटोनिम्स है, अप्रोप्रिएट मतलब क्या होता है पहले ये जानिए। अप्रोप्रिएट मतलब क्या होता है, उचित, कोई भी चीज उचित है, ठीक है, तो उसी को बोलते हैं अप्रोप्रिएट, ठीक है। इसको छह बना लो, ठीक है, उचित है मतलब क्या है, अप्रोप्रिएट है मतलब उचित है, ठीक है। आप इसको बोलते हो तो एप्ट है, ठीक है, फिट है, कोई भी चीज फिट है तभी तो अप्रोप्रिएट है, ठीक है, और या फिर एप्लीकेबल है। तो इसका जो एंटोनिम्स हो जाएगा वो क्या होगा, इम्प्रॉपर, ठीक है। अप्रोप्रिएट है मतलब प्रॉपर है, उचित है, ठीक है। ट्रांसपेरेंट आपको पता है पारदर्शी, ठीक है, जो पारदर्शी हो मतलब क्या हो, ग्लासी हो। ग्लास को देखोगे ग्लास के आर पार दिखता है, तो आप क्या इसको ग्लासी भी बोल सकते हो इसके सिनोनिम्स को, ठीक है। और क्लियर दिखता है तो आप इसको क्लियर भी बोल सकते हो, ठीक है। और क्या बोल सकते हो, लिम्पिड भी होता है, ठीक है, लिम्पिड भी होता है इसका सिनोनिम्स, ठीक है। इम्प्रॉपर आपको पता है अनुचित, अनफेयर, अनअप्रोप्रिएट, ठीक है, जो अप्रोप्रिएट ना हो तो आप इसको बोल सकते हो अनफेयर। कोई भी चीज अगर अनफेयर हो गई तो क्या होगा, इम्प्रॉपर होगा, ठीक है। और क्या बोल सकते हो आप, बोल सकते हो अनड्यू, रॉन्ग बोल सकते हो, इसको गलत होगा, ठीक है, तो रॉन्ग बोल सकते हो, ठीक है। चलिए डिस्टर्बिंग आपको पता है परेशान करने वाला, नर्वस, ठीक है। डिस्टर्बिंग आपको पता है परेशान जो करता है, नर्वस हो जाता है, आप कंफ्यूज हो जाते हो, जब परेशान होते हो तो क्या होता है, कंफ्यूज हो जाते हो, नर्वस हो जाते हो, डिस्ट्रेसिंग हो जाता है, ठीक है। तो ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। सैलिएंट मतलब क्या होता है, मुख्य, मेन। सैलिएंट मतलब होता है मेन, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो मुख्य, मेन, मेजर, ठीक है, की, प्राइम, ये सब क्या है, इसके सिनोनिम्स है, ठीक है। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट बात कर लेते हैं। तो नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट आपको होमवर्क क्वेश्चन बताना है, इसके लिए वन वर्ड बताना है, अ सैडी प्लेस अंडर ट्री, ठीक है। आपको कब से कब तक बताना है, तो आपको क्लास एंड होने के बाद 5:30 पी एम से लेके, ठीक है, सेम डे आपको 10 पी एम तक बताना है। अगर आप इस लिमिटेड टाइम पीरियड में अगर आंसर कर पाते हो, आप अपना स्कोर भी शेयर करना कि 8 क्वेश्चन में से कितने क्वेश्चन आपके सही हुए हैं, और इसका ओ डब्ल्यू एस भी बताना, तो मैं आपको आपका नाम नेक्स्ट डे इंक्लूड कर पाऊंगा अपने क्लास में, अन्यथा नहीं कर पाऊंगा। लेकिन मैं आपके क्वेश्चंस कमेंट्स सब पढ़ता हूँ, ठीक है, और रिप्लाई भी देता हूँ। चलिए, तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा जरूर से जरूर कमेंट करके बताएं। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दे, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कर ले और अपने दोस्तों में शेयर कर दे जिन्हें vocab सीखनी है एकदम बेसिक लेवल से, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही, कल लेके आता हूँ कुछ नया, ठीक है, अपने क्लास में कुछ नया कुछ लाऊंगा। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।